दोस्तों, World Cup 2023 में आज का ब्लॉकबस्टर मैच ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच खेला गया था और इस मैच के खत्म होने के बाद World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में जबरदस्त बदलाव देखने को मिला। तो आज के इस वीडियो में हम आपको World Cup 2023 का नया पॉइंट टेबल बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि कौन-कौन सी चार टीमें वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जाएगी। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप वर्ल्ड कप का पॉइंट टेबल मैच खत्म होने के बाद सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और World Cup 2023 का नया पॉइंट टेबल बता देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि वर्ल्ड कप में आज का ब्लॉकबस्टर मैच ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच खेला गया था और इस मैच में पाकिस्तान की टीम ने टॉस जीत करके पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और ऑस्ट्रेलिया की टीम 360 से ऊपर का स्कोर बनाने में सफल रही और अब ये मैच पूरी तरीके से खत्म हो चुका है।
और इस मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से डेविड वार्नर ने शानदार शतक जड़ा और इसके साथ ही मिचेल मार्श ने भी धुआंधार शतक जड़ा और अब इस मैच के खत्म होने के बाद पॉइंट टेबल में बहुत ही बड़ा बदलाव देखने को मिला। तो पॉइंट टेबल में 10वें स्थान पे है श्रीलंका की टीम और श्रीलंका ने World Cup 2023 में अभी तक टोटल 3 मैच खेले और तीनों मैचों में श्रीलंका की टीम को लगातार हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से श्रीलंका की टीम टोटल 3 में से 3 मैच हारने के चलते 0 अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे नीचे है और श्रीलंका की टीम का नेट रन रेट माइनस एक दशमलव पाँच तीन दो है। और अगर श्रीलंका को यहां पर से वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जाना है तो इनको बचे हुए 6 में से सभी 6 मैचों को जीतना पड़ेगा और श्रीलंका वर्ल्ड कप में अपना अगला मैच नीदरलैंड के साथ सुबह साढ़े दस बजे से खेलेगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में नौवें स्थान पे अफगानिस्तान की टीम और अफगानिस्तान ने World Cup 2023 में अभी तक टोटल 4 मैच खेले,
जिसमें से सिर्फ एक मैच में
अफगानिस्तान की टीम को जीत मिली और 3 मैचों में अफगानिस्तान की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से अफगानिस्तान की टीम टोटल 4 में से 1 मैच जीतने और 3 मैच हारने के चलते 2 अंकों के साथ पॉइंट टेबल में नौवें स्थान पे है और अफगानिस्तान का नेट रन रेट माइनस एक दशमलव दो पाँच आठ है। और अगर अफगानिस्तान को यहां पर से World Cup 2023 के सेमीफाइनल में जाना है तो इनको बचे हुए 5 में से पांचों मैचों को जीतना पड़ेगा। उसके बाद ही अफगानिस्तान वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में 8वें स्थान पे है नीदरलैंड की टीम और नीदरलैंड ने World Cup में अभी तक टोटल तीन मैच खेले, जिसमें से सिर्फ एक मैच में नीदरलैंड की टीम को जीत मिली और दो मैचों में नीदरलैंड की टीम को हार का सामना करना पड़ा।
तो
इस वजह से नीदरलैंड की टीम टोटल तीन में से एक मैच जीतने और दो मैच हारने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में आठवें स्थान पे है और नीदरलैंड का net run rate minus zero दशमलव नौ नौ तीन है और नीदरलैंड वर्ल्ड कप में अपना अगला मैच श्रीलंका से खेलेगी। और अगर नीदरलैंड को वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जाना है तो बचे हुए छह में से कम से कम पांच मैचों को जीतना पड़ेगा, उसके बाद ही नीदरलैंड वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पे है बांग्लादेश की टीम और बांग्लादेश ने World Cup 2023 में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जिसमें से सिर्फ एक मैच में बांग्लादेश को जीत मिला था, जहां पे उन्होंने अफगानिस्तान को हराया था। लेकिन उसके बाद तीन मैचों में लगातार बांग्लादेश को हार का सामना करना पड़ा, तो इस वजह से बांग्लादेश की टीम टोटल चार में से एक मैच जीतने और तीन मैच हारने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सातवें स्थान पे है और बांग्लादेश का net run rate minus zero दशमलव सात आठ चार है।
और
अगर बांग्लादेश को World Cup 2023 के सेमीफाइनल में जाना है तो बचे हुए पांच में से सभी पांचों मैचों को जीतना पड़ेगा, उसके बाद ही बांग्लादेश World Cup 2023 के सेमीफाइनल में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में छठवें स्थान पे है डिफेंडिंग चैंपियन और जॉस बटलर की कप्तानी वाली यानी कि इंग्लैंड की टीम और इंग्लैंड ने World Cup 2023 में अभी तक टोटल तीन मैच खेले, जिसमें से सिर्फ एक मैच में इंग्लैंड की टीम को जीत मिली और दो मैचों में इंग्लैंड की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो अभी इंग्लैंड की टीम टोटल तीन में से एक मैच जीतने और दो मैच हारने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में छठवें स्थान पे है और इंग्लैंड की टीम का net run rate minus zero दशमलव जीरो आठ चार है।
और
अगर इंग्लैंड की टीम को World Cup 2023 के सेमीफाइनल में जाना है तो इनको बचे हुए छह में से कम से कम पांच और मैचों को जीतना पड़ेगा, तभी इंग्लैंड वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जा सकती है। और इंग्लैंड वर्ल्ड कप में अपना अगला मैच साउथ अफ्रीका के साथ 21 अक्टूबर को दोपहर ढाई बजे से खेलेगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में पांचवें स्थान पर आज के मैच में हारने वाली टीम यानी कि पाकिस्तान की टीम और पाकिस्तान की टीम ने World Cup 2023 में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जिसमें से पहले दो मैच में तो पाकिस्तान को शानदार जीत मिली, लेकिन अंत के दो मैचों में पाकिस्तान की टीम को बैक टू बैक हार का सामना करना पड़ा, जहां पे आज वाले मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पाकिस्तान को हरा दिया और इस मैच में ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों और बल्लेबाजों के शानदार प्रदर्शन के चलते पाकिस्तान की टीम मैच हार गई। तो अभी पाकिस्तान पॉइंट टेबल में टोटल चार में से दो मैच जीतने और दो मैच हारने के चलते चार अंकों के साथ पांचवें स्थान पे है और पाकिस्तान की टीम का net run rate minus zero दशमलव चार जीरो जीरो है। और अगर पाकिस्तान को यहां पर से वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जाना है तो इनको बचे हुए पांच में से कम से कम चार मैचों को जीतना पड़ेगा, यानी कि पाकिस्तान के आने वाले सभी मैच बिल्कुल डू और डाई की तरह होंगे। इसके बाद पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पे आज के मैच की विनर और वर्ल्ड कप की सबसे सफल टीम यानी कि ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया ने World Cup 2023 में अभी तक टोटल चार मैच खेले, जिसमें से दो मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम को जीत मिली और दो मैचों में ऑस्ट्रेलियाई टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से ऑस्ट्रेलिया की टीम टोटल चार में से दो मैच जीतने और दो मैच हारने के चलते चार अंकों के साथ पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पे है और ऑस्ट्रेलिया का net run rate minus zero दशमलव एक जीरो जीरो है। और अगर ऑस्ट्रेलिया को World Cup 2023 के सेमीफाइनल में जाना है तो इनको बचे हुए पाँच में से कम से कम यहाँ पे जीतना पड़ेगा चार और मैचों को, यानी कि ऑस्ट्रेलिया के आने वाले सभी मैच बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। लेकिन आज वाले मैच में ऑस्ट्रेलिया ने डेविड वार्नर और मिचेल मार्श के शतक के बदौलत पाकिस्तान की टीम को हरा दिया। इसके बाद पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पे है साउथ अफ्रीका की टीम और साउथ अफ्रीका ने World Cup 2023 में अभी तक टोटल तीन मैच खेले, जिसमें से पहले दो मैच में तो अफ्रीका जीत गई, लेकिन तीसरे मैच में ये टीम बड़ा उलटफेर का शिकार बन गई और नीदरलैंड की टीम ने इनको हरा दिया। तो अभी साउथ अफ्रीका की टीम पॉइंट टेबल में टोटल तीन में से दो मैच जीतने और एक मैच हारने के चलते चार अंकों के साथ पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पे है और साउथ अफ्रीका की टीम का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव तीन आठ पाँच है। और अगर साउथ अफ्रीका को World Cup 2023 के सेमीफाइनल में जाना है तो इनको बचे हुए छह में से कम से कम चार और मैचों को जीतना पड़ेगा और साउथ अफ्रीका वर्ल्ड कप में अपना अगला मैच मजबूत इंग्लैंड के साथ 21 अक्टूबर को दोपहर ढाई बजे से खेलेगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पे है भारत की टीम और भारत ने World Cup 2023 में अभी तक टोटल चार मैच खेले और चारों मैचों में टीम इंडिया को बैक टू बैक जीत मिला, जहां पे पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया, दूसरे में अफगानिस्तान, तीसरे में पाकिस्तान और चौथे मैच में बांग्लादेश को भारत की टीम ने एक तरफा अंदाज में हरा दिया। तो अभी भारत की टीम पॉइंट टेबल में टोटल चार में से चारों मैचों को जीतने के चलते आठ अंक के साथ दूसरे स्थान पे है और टीम इंडिया का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव छः पाँच नौ है। और जिस तरीके के फॉर्म में भारत की टीम है, इनके सेमीफाइनल में जाने के बहुत ब्राइट चांस है। और अगर टीम इंडिया को सेमीफाइनल में जाना है तो बचे हुए पाँच में से कम से कम दो मैचों को जीतना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से भारत की टीम 100 परसेंट सेमीफाइनल में जाएगी और टीम इंडिया World Cup 2023 में अपना अगला मैच 22 अक्टूबर को न्यूजीलैंड के साथ धर्मशाला में दोपहर ढाई बजे से खेलेगी।
तो अब बात करते हैं पॉइंट टेबल टॉपर टीम के बारे में। तो यहाँ पे है न्यूजीलैंड की टीम और न्यूजीलैंड ने World Cup 2023
में अभी तक टोटल चार मैच खेले और चारों मैचों में न्यूजीलैंड की टीम को एक तरफा अंदाज में जीत मिला। तो अभी न्यूजीलैंड की टीम पॉइंट टेबल में टोटल चार में से चार मैच जीतने के चलते आठ अंकों के साथ सबसे टॉप यानी कि शिखर पे है और न्यूजीलैंड की टीम का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव नौ दो तीन है। और अगर न्यूजीलैंड को World Cup 2023 के सेमीफाइनल में जाना है तो इनको बचे हुए पाँच में से सिर्फ दो मैच जीतना पड़ेगा। तो न्यूजीलैंड की टीम के पास इस साल सेमीफाइनल में जाने का बहुत ही हाई चांस है और न्यूजीलैंड वर्ल्ड कप में अब अगला मैच भारत के साथ खेलेगी जो कि 22 अक्टूबर को होगा। तो ये था वर्ल्ड कप में आज का नया पॉइंट टेबल। आपके हिसाब से कौन सी चार टीम सेमीफाइनल में जाएगी कमेंट में बताएं। मेरे हिसाब से भारत न्यूजीलैंड तो जाएगी ही जाएगी, लेकिन तीसरे चौथे पोजीशन के लिए अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिलेगी। तो ये था वर्ल्ड कप में आज का नया पॉइंट टेबल। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।